वेल्कम टो अलमोस्ट एक्सो गाईज आज की सुड़े में बात करेंगे ओपो एफिप्टी नेज डिवाइज के यूजर से यार वेट करें कि हमाई डिवाइज में न्यू अप्डेट को कब तक रोल आउट किया जाएगा क्या आपको आपके डिवाइज में Android 11 और करेंश डिवाइज का सपोर्ट देखने को मिलेगा तो यह सुड़े मैं सारी को डिटेल शेयर कर दूँगा वीडियो को स्टार्ट से यह जरूर देखे का तक दिगा इंफर्मिशन आपको पूरू तरह समझ में आ जाएं आपके डिवाइज में उस अप्डेट के साथ में आपके डिवाइज में न्यू वर्जन को प्रोवाइड किया जाएगा। उस अप्डेटी की साइज आपको եीसे 400 Mb के आसपास देखने को मिलेगी। आपके device में latest security page अपडेट देखने को मिलेगा जो कि मई मन्त का होगा यहने आपके device में आपके device की smoothness, stability और performance को और भी आदा improvement किया जाएगा आपके device में जो भी छोटे मोटे bug fix किये जाएंगे उस अपडेट के साथ में अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपडेट कब तक rollout किये जाएगा ओपो के ओर से तो 20 मई से लेकर 25 मई के बीच में आपको अपडेट देखने को मिलेगा तो आप तक लिए थोड़ा सा वेट कर लिजेगा इसके रिगाडिंग कोई latest information आएगी तो सबसे पहले हमारे YouTube चैनल पर आपको देखने को मिलेगी चैनल को सबस्क्राइब कीजेगा बेल एकन को पेस कीजेगा ताकि न्यूव वीडियो आप सबसे पहले देख सको अब बात करते कि क्या OPPO F50 ने इस device में Android 11 और कलस्विलन का अपडेट देखने को मिलेगा या फिर नहीं तो मैंने आपको कितनी बार बताया है और मैंने customer care से भी बात किये उन्होंने बोला कि Android 11 का अपडेट तो देखने को मिल सकता है बड़ आपको ColorOS 11 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा तो मैं आपको बताना चाहूँ मुझा आपको डिवाइस प्रोसेसर यूज किया गया है Helio MediaTek G35 का वह यहां पर बहुत लोग केटिगरी का प्रोसेसर है तो आपको आपके डिवाइस में जो ColorOS 11 का अपडेट है वहां पर सपोर्ट नहीं करेगा बड कस्टमर केर ने इतना बताया था और बताया था कि Android 11 का अपडेट देखने को मुलेगा जो कि ColorOS 7.0 पे बेस्ट होगा तो उसका भी कोई आता पता नहीं है तो आपको वेट करना नहीं है क्योंकि आपका वो डिवाइस मतलब मिड रेंज से भी नीचे का है है तो आपको अपडेट कंपनी एस्टम अगर आपका हाई रेंज का डिवाइस होता तो आपको अपडेट अलग से डिवल्प करके बना दीती कंपनी बड आपके लिए नहीं करेगी मेरा जाता ऐटकरीनन से तो आपको वेट नहीं करना है तो आप मुझे comment मत करना कि यार colors लिए अपडेट यहां पर आप देखने को मिलेगा क्योंकि यहां पर viewer को लगता है कि मैं view के लिए वीडियो बना रहा हूँ इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप comment मत करना तो इस वीडियो में इतने थाज़ा वीडियो अच्छे रखी तो वीडियो का लाइक कर देना अधिक information के लिए मैं आपको जोइन हो जाना है मिलता के लिए अच्छे ले बाबाई टेक के